जो लोग व्रत रख रहे हैं वो व्रत का पारायण 2 मार्च को करेंगे, सुबह की चौथे पहर की पूजा के बाद, यानी सूर्योदय के बाद छह बजकर छियालीस मिनट के बाद जो है आप व्रत का पारायण करें तो अच्छा रहेगा। भगवान शिव की जो mahashivratri है इसके से संबंधित कुछ पौराणिक कथाएं हैं। एक कथा तो ये प्रचलित है कि भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए पार्वती जी ने कठोर तप किया था, घनघोर तप किया था और भगवान शिव प्रसन्न होकर के उनके पति के रूप में जो है उनको आशीर्वाद दिया और अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार किया। और जब शादी हुई उस दिन थी फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि, इसीलिए हर साल mahashivratri का पावन पर्व इस दिन मनाया जाता है। तो एक महत्वपूर्ण कथा ये मिलती है। एक कथा और मिलती है कि अगर आप अनजाने में भी mahashivratri के दिन भगवान भोलेनाथ का पूजन कर लेते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी, जीवन में सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, भोलेनाथ का आशीर्वाद मिलेगा अनजाने में। और अगर आपने जान के किया, समझ के किया, नियम से किया तो और फायदा होगा। कसा, कथा मिलती है एक शिकारी की। शिकारी जंगल में हर दिन जाता था शिकार करने के लिए। एक दिन ऐसा हुआ कि वो गया, उसको कोई शिकार नहीं मिला, लगातार लगा रहा कि मिल जाए शिकार। ऐसे लगातार लगे रहने की वजह से शाम हो गई, रात हो गई, अंधेरा हो गया, लेकिन उसको शिकार नहीं मिला। थक गया दिन भर शिकार ढूंढते ढूंढते, भूख प्यास से परेशान हो गया और अंधेरा होने की वजह से चतुर्थ चतुर्दशी तिथि का था समय, रात थी तो अंधेरा घनघोर था, उसे कुछ जंगल से बाहर निकलने का रास्ता भी नहीं दिखाई दे रहा था, इतना अंधेरा था। तो रात अब पूरी जंगल में ही बितानी थी। तो उसने सोचा कि भूख लगी है, प्यास लगी है, अब क्या करूं। तो किसी तरीके से खोजते खोजते एक तालाब उसको मिला, उस तालाब के किनारे पहुंचा और अब भूख लगी है, खाने के लिए कुछ नहीं, तो सोचा पानी से ही प्यास बुझा लें। पानी पिया और रात में कहीं ना प्यास लगे तो उसने दोना, जो पत्ते होते हैं ना, पत्तों को जोड़ जोड़ करके दोना बनाया, उसमें पानी भरा और पानी को लेकर के ऊपर पेड़ में चढ़ गया। वो पेड़ था बेलपत्र का, उस बेलपत्र के पेड़ में चढ़ गया और पानी को रख लिया। और अब पेड़ में सोएगा कैसे, गिर जाएगा, सोएगा, तो बैठा रहा। अब बैठे बैठे क्या करे, तो वो बेल का पेड़ था, उसके पत्ते तोड़ करके, यानी बेल पत्र तोड़ करके नीचे फेंकना शुरू किया। नीचे जो है उसी बेलपत्र पेड़ के नीचे भगवान शिव का शिवलिंग स्थापित था। तो जो वो पत्ते फेंक रहा था वो उसी में गिर रहे थे। भगवान शिव का जो शिवलिंग था उसी के ऊपर वो बेलपत्र के पत्ते संयोग से गिर रहे थे। और जो पानी वो दोने में लेकर के आया था, बड़े से दोने में, कि जब प्यास लगेगी तो पीऊंगा, तो प्यास तो लगी नहीं उसको, लेकिन वो दोने से पानी भी बूंद बूंद टपक रहा था, क्योंकि दोना तो इतना अच्छा बनेगा नहीं कि पूरा पानी रहे, कुछ ना गिरे, तो टपक रहा था, वो पानी भी शिवलिंग पर गिर रहा था। तो जल से अभिषेक भी हो रहा था और बेलपत्र भी वो भगवान शिव को अनजाने में ही अर्पित कर रहा था। रात भर ऐसा ही बीत गया और सुबह फिर जो वो उठा और अपने काम में चला गया, वापस शिकार किया और फिर अपने घर चला गया। धीरे धीरे उसकी उन्नति होने लगी, भगवान शिव की कृपा से उसका काम चलने लगा और धन दौलत प्राप्त हुई, उसका जीवन सुखद बीतने लगा। फिर जब मृत्यु निकट आई तो यमराज उसको लेने के लिए आए, तो भगवान शिव के गण पहुंचे और बोले कि इसने भगवान शिव का पूजन mahashivratri के दिन किया है। उस दिन mahashivratri थी, तो mahashivratri की रात को पूरी रात उसने बेलपत्र तोड़ तोड़ के नीचे फेंके थे और जल बूंदों के रूप में गिरा था भगवान शिव के ऊपर। तो रात्रि भर इसने जागरण किया है, भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित किए हैं, इसलिए आप इसको अभी लेके नहीं जा सकते। जो भगवान शिव के गण थे उन्होंने बड़ी बहस की उनसे, जो यमदूत लेने के लिए आए थे यमदूत वापस चले गए। बड़ा लंबा जीवन मिला उस शिकारी को और अच्छी सुख सुविधाएं जीवन में प्राप्त हुई। तो अनजाने में की गई पूजा का इतना बड़ा फल उस शिकारी को प्राप्त हुआ, ऐसी कथा हमारे धर्म ग्रंथों में मिलती है। तो जब हम जानबूझ करके, मतलब भगवान की शरण में जा करके उनका पूजन करेंगे और अपनी सामर्थ्य के अनुसार सामग्री अर्पित करेंगे तो भगवान शिव अवश्य हमारी प्रार्थना सुनेंगे, हमारे जीवन के कष्टों को दूर करेंगे, मनोकामना पूर्ण करेंगे। तो आप सब भगवान शिव का अभिषेक करिए, पूजन करिए, जिससे कि आपके कष्ट और परेशानियां दूर हों। तो आप सबको एक बार फिर से mahashivratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार।